मित्रों जय माता दी। आप देख रहे हैं Dharma Shiksha. Dharma Shiksha में हर रोज की तरह एक बार फिर से मैं हाजिर हूँ आज का संपूर्ण राशिफल लेकर। यह संपूर्ण राशिफल है शनिवार यानी कि 5 जून 2021 का। अगर आज के पंचांग की बात करें तो आज है विक्रम संवत 2078 ज्येष्ठ माह कृष्ण पक्ष की दसवीं तिथि। दसवीं तिथि आज सुबह के छः बजकर पंद्रह मिनट तक रहने वाला है। उसके बाद फिर एकादशी तिथि आरंभ हो जाएगी। नक्षत्र रेवती रहने वाला है। रेवती नक्षत्र आज रात्रि के एक बजकर तीस मिनट तक रहेगा। उसके बाद फिर अश्विनी नक्षत्र आरंभ हो जाएगा। व्रत त्योहार में आज ऐसा कुछ नहीं है, लेकिन आज रात्रि के एक बजकर तीस मिनट पर पंचांग समाप्त हो जाएगा। मित्रों अगर आपको आज का पंचांग और भी विस्तार से जानना है, एक एक मुहूर्तों में जानना है, तो डिस्क्रिप्शन में आज के पंचांग का लिंक दिया हुआ है, वहां जाकर आप आज का पंचांग विस्तार पूर्वक जान सकते हैं, एक एक मुहूर्तों के बारे में जान सकते हैं। आज के संपूर्ण राशिफल के वीडियो में हम जानने वाले हैं कुल 12 राशियों का आज का राशिफल। साथ ही हम जानेंगे आज का शुभ समय, अशुभ समय, दिशाशूल, शुभ खाद्य, राशि अनुसार कौन सा खाद्य पदार्थ आपके लिए शुभ रहेगा, राशि अनुसार कौन सा रंग शुभ रहेगा और राशि अनुसार कौन सा अंक आपके लिए शुभ रहने वाला है। तो वीडियो में हमारे साथ अंत तक बने रहिए और संपूर्ण राशिफल का लाभ उठाइए। वीडियो पसंद आए, जानकारी अच्छी लगे तो इसे लाइक तो जरूर करें, साथ ही कमेंट बॉक्स में जय श्री गणेश जरूर लिखें। मित्रों आज के 12 राशि का राशिफल आपको बताना आरंभ करूं उससे पहले आइए एक नजर डालते हैं आज के ग्रहों की स्थिति पर, क्योंकि ग्रहों की स्थिति पर ही पूरा का पूरा राशिफल निर्भर करता है। आज बुध, सूर्य, राहु तीनों एक साथ वृष राशि में, शुक्र मिथुन राशि में, मंगल कर्क राशि में, केतु वृश्चिक राशि में, शनि मकर राशि में, गुरु kumb राशि में, चंद्रमा मीन राशि में विराजित है। मीन राशि में चंद्रमा आज रात्रि के एक बजकर तीस मिनट तक विराजित रहेंगे। उसके बाद फिर देर रात्रि में चंद्रमा मेष राशि में प्रवेश कर जाएंगे। तो इन्हीं सभी ग्रहों का मिला हाल आज के राशिफल में हम जानने वाले हैं। तो आइए बात करेंगे पहली राशि मेष राशि की। मेष राशि में चंद्रमा आज दूसरे स्थान में विराजित है, जिसके फलस्वरूप आज आप कोर्ट कचहरी के मामले से जितना दूर रहेंगे उतना आपके लिए अच्छा रहेगा। मन में किसी प्रकार की बेचैनी और चिंताएं रह सकती है। वाणी और व्यवहार में संयम रखना आपके लिए आवश्यक है। आज आप किसी बात को लेकर भावुक हो सकते हैं। आज के दिन अपने खर्चों पर नियंत्रण रखें। आज आपके खर्चे ज़्यादा बढ़ सकते हैं। कुछ जातकों को आज लंबा सफर तय करना पड़ सकता है, जो काफ़ी भागदौड़ भरा भी रहेगा, लेकिन साथ ही आपके लिए यह यात्रा फायदेमंद भी साबित हो सकती है। व्यापार और धन की बात करें तो नौकरी और व्यापार से जुड़े जातक अपने ऑफिस या व्यापार से संबंधित लोगों से मिलजुल कर रहे हैं। समझ और धैर्य से काम लें, साथ ही कार्यस्थल पर सावधानी बरतें। आज के जल्दबाजी में निवेश तो बिल्कुल भी ना करें। अगर कहीं निवेश करना है तो सोच समझ कर ही करें। अनुभवी लोगों की सलाह से ही करें, वरना आपको नुकसान हो सकता है। विद्यार्थी की बात करें तो विद्यार्थियों के लिए आज के दिन सामान्य रहने वाला है। आज के दिन सोशल मीडिया में ज़्यादा समय बर्बाद ना करें, अपने पढ़ाई पर ही ध्यान दें। स्वास्थ्य की बात करें तो आज के दिन आपके स्वास्थ्य में थोड़ा उतार चढ़ाव आ सकता है, स्वास्थ्य थोड़ा खराब भी रह सकता है, अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखें। प्रेम संबंध की बात करें तो आज का दिन आपके वैवाहिक जीवन के लिए अच्छा रहने वाला है। जीवन साथी से सामंजस्य बना रहेगा। आज के दिन बादाम खाएंगे तो आपके लिए शुभ रहेगा। आपके लिए आज का शुभ रंग गुलाबी रंग और आपके लिए आज का लकी नंबर आठ रहेगा। बात करेंगे वृष राशि की। वृष राशि में चंद्रमा आज तीसरे स्थान में विराजित है, जिसके फलस्वरूप आज के दिन आपके लिए अच्छा रहने वाला है। आज आपको मान सम्मान मिलेगा, साथ ही आपको यश, कीर्ति और लाभ की प्राप्ति भी होगी। बुजुर्गों और मित्रों के साथ आपका दिन आनंद में बीतेगा, साथ ही पत्नी और बच्चों के साथ भी आपका समय अच्छा बीतेगा। किसी प्रिय व्यक्ति से मुलाकात होने की संभावना बन रही है। कार्यस्थल पर परिश्रम के अनुरूप लाभ की प्राप्ति भी होगी। कीमती वस्तुओं को संभाल कर रखें, क्योंकि आज उनके खोने का भय बना रह सकता है। आज आपके लिए नया काम करने के लिए भी अच्छा दिन है। व्यापार और धन की बात करें तो व्यापार धन की दृष्टि से आज के दिन आपके लिए अच्छा रहने वाला है। आज रोजगार के लिए आपका किया गया प्रयास सफल रहेगा। विद्यार्थी की बात करें, विद्यार्थियों के लिए आज का दिन सामान्य रहने वाला है। मेहनत करें, सफलता मिलेगी आपको। स्वास्थ्य की बात करें तो स्वास्थ्य की दृष्टि से आज के दिन आपके लिए अच्छा नहीं कहा जा सकता है। बुजुर्ग जातकों को पुरानी बीमारियों से कष्ट हो सकता है, तो अपना ध्यान रखें। प्रेम संबंध की बात करें तो आज पति पत्नी के बीच प्रेम संबंध अच्छा बना रहेगा, संबंधों में मधुरता बनी रहेगी। अपने जीवन साथी के साथ समय बिताएं, ये आपके प्रेम संबंधों के लिए अच्छा ही रहेगा। आज के दिन अंकुरित अनाज खाएंगे तो आपके लिए शुभ रहेगा। आपके लिए आज का शुभ रंग ऑरेंज कलर और आपके लिए आज का लकी नंबर रहने वाला है सात। बात करेंगे मिथुन राशि की। मिथुन राशि में चंद्रमा आज चौथे स्थान में विराजित है, जिसके फलस्वरूप आज आपको घर तथा कार्यस्थल में बेहतर वातावरण रहने से काफी प्रसन्नता होगी। मित्रों या परिवार के सदस्यों के साथ मौज मस्ती भरी यात्रा आपको सुकून दे सकती है। आपके किसी प्रिय व्यक्ति के साथ आपके कुछ मतभेद उभर कर सामने आ सकते हैं। साथ ही लोग आपको आज समझ नहीं पाएंगे। अगर आप किसी बात का सीधा जवाब नहीं देंगे तो आपके सहयोगी भी आपसे नाराज हो सकते हैं। नौकरी करने वाले जातकों के लिए आज के दिन अच्छा रहने वाला है। उच्च पदाधिकारी आपके कार्य की सराहना कर सकते हैं। सरकारी कार्यों में आपको सफलता मिलेगी। अपनों से मनमुटाव होने की संभावना बन रही है, तो उनसे अच्छे संबंध बना के रखें। व्यापार और धन की बात करें तो आज रोजगार प्राप्ति के प्रयास सफल रहेंगे। नौकरी करने वालों के लिए आज का दिन बढ़िया रहने वाला है। व्यापारी वर्ग आज थोड़ा संभल कर रहे हैं। विद्यार्थी की बात करें, चंद्रमा के चौथे भाव में होने के कारण आज आपका मन अपेक्षाकृत ज्यादा चंचल रह सकता है। पढ़ाई से आपका मन भी भटक सकता है। स्वास्थ्य की बात करें तो स्वास्थ्य की दृष्टि से आज के दिन आपके लिए अच्छा रहेगा, फिर भी आपको मौसमी बीमारियों से सचेत रहना चाहिए। प्रेम संबंध की बात करें तो आज के दिन आपके प्रेम संबंधों में थोड़ी खटास उत्पन्न हो सकती है। जीवन साथी के साथ कुछ मतभेद उभर कर आपके सामने आ सकते हैं, तो मतभेदों से बचें। आपको अपने प्रेम संबंधों के प्रति सचेत रहना चाहिए। हो सकता है आपका जीवन साथी आपके लिए आज पर्याप्त समय ना निकाल पाए, तो उन्हें समझने का प्रयास करें।
आज के दिन जौ या जौ से बनी हुई चीज़ें खाएंगे तो आपके लिए शुभ रहेगा। आपके लिए आज का शुभ रंग सफेद रंग और आपके लिए आज का लकी नंबर रहेगा सात। बात करें कर्क राशि की। कर्क राशि में चंद्रमा आज पांचवें स्थान में विराजित है, जिसके फलस्वरूप आज आपको अपने जिम्मेदारियों को समझने की आवश्यकता है। अपनी जिम्मेदारी का निर्वाह अच्छे ढंग से करने का प्रयास करें। आज आपका मन प्रसन्न रहेगा, लेकिन आलस्य की अधिकता से कार्यों में थोड़ा विलंब भी हो सकता है। लेकिन इसके बावजूद भी आज के दिन आपके लिए बहुत ही सक्रिय और लोगों से मेलजोल भरा रहेगा। आज अपने उत्साह में कमी बिल्कुल ना आने दें। उत्साह में कमी के कारण आज आपके कार्य प्रभावित हो सकते हैं। इसका प्रभाव आपको व्यवसायिक क्षेत्र में भी देखने को मिलेगा। ज़्यादा लाभ के लिए आपको अपने कार्य प्रणाली में सुधार करने की आवश्यकता है। कुछ राजकीय सहयोग मिलने की संभावना बन रही है। संतान के साथ मतभेद हो सकते हैं। आज कोई भी महत्वपूर्ण निर्णय बहुत ही सोच समझ कर ही लें। किसी आध्यात्मिक गुरु या ज्ञानी पुरुष की सलाह से ही लें। व्यापार और धन की बात करें तो अगर आज के दिन कोई नई व्यापारिक योजना बनाएंगे तो आने वाले समय में उससे आपको लाभ मिलेगा। आपके प्रतिद्वंदी आज शांत रहेंगे। विद्यार्थी की बात करें, विद्यार्थियों के लिए आज का दिन सामान्य रहने वाला है। मेहनत करें, सफलता की प्राप्ति आपको होगी। स्वास्थ्य की बात करें तो आज आप थकान और आलस्य का अनुभव करेंगे। व्यस्त दिनचर्या होने के बावजूद आपका स्वास्थ्य अच्छा रहेगा। प्रेम संबंध की बात करें तो विवाहित जातकों को गृहस्थ सुख मिलेगा। आज आपको अपने जीवन साथी से प्रेम और सम्मान की प्राप्ति भी होगी। आज के दिन दही अपने खाद्य पदार्थ में शामिल करेंगे आप तो आपके लिए शुभ रहेगा। आपके लिए आज का शुभ रंग क्रीम कलर और आपके लिए आज का लकी नंबर दो रहेगा। बात करेंगे सिंह राशि की। सिंह राशि में चंद्रमा आज छठे स्थान में विराजित है, जिसके फलस्वरूप आज आपके उदार स्वभाव का गलत फायदा उठाया जा सकता है, तो सचेत रहें। आज आप काफी व्यग्र और चिंतित रह सकते हैं। आज आपके खर्च बढ़ सकते हैं, तो अपने फिजूल खर्चों पर नियंत्रण जरूर रखें। मीठी वाणी बोले, वाणी पर अपने संयम रखें, वरना आज आपके किसी से लड़ाई झगड़े भी हो सकते हैं। अपने सहकर्मी और अधीनस्थ कर्मचारियों की सलाह आपके लिए लाभदायक सिद्ध हो सकता है। व्यापार और धन की बात करें तो आज अगर कहीं निवेश करते हैं तो पहले उसके बारे में गहराई से जानने की कोशिश करें। कोई भी कदम उठाने से पहले विशेषज्ञ की सलाह जरूर लें, तभी कहीं निवेश करें। विद्यार्थी की बात करें, विद्यार्थियों के लिए आज के सामान्य रहने वाला है। आज के इन सोशल मीडिया में ज़्यादा समय की बर्बादी ना करें, अपने पढ़ाई पर ही ध्यान दें। स्वास्थ्य की बात करें तो आज आपको अपने स्वास्थ्य के प्रति सावधान रहने की ज़रूरत है। कफ और पेट संबंधी बीमारियां आपको परेशान कर सकती है, तो अपने स्वास्थ्य का ध्यान जरूर रखें। प्रेम संबंध की बात करें, प्रेम संबंधों की दृष्टि से आज के दिन आपके लिए अच्छा रहने वाला है। जीवन साथी से सामंजस्य आपका बना रहेगा। आज के दिन साबुत अनाज अपने खाद्य पदार्थ में शामिल करेंगे आप तो आपके लिए शुभ रहेगा। आपके लिए आज का शुभ रंग लाइट ग्रीन कलर और आपके लिए आज का लकी नंबर रहेगा पाँच। बात करेंगे कन्या राशि की। कन्या राशि में चंद्रमा आज सातवें स्थान में विराजित है, जिसके फलस्वरूप आज का दिन आपके मान सम्मान में वृद्धि होगी। आज आपका समय मनोरंजन में बीतेगा, स्वादिष्ट भोजन प्राप्त होगा। दोस्तों और परिजनों के साथ कहीं घूमने या समय बिताने का मौका आपको मिल सकता है। आज आप जहां भी जाएंगे लोगों के बीच सबके ध्यान का केंद्र बने रहेंगे। व्यापार और धन की बात करें तो आज के दिन आपके लिए कारोबार के विस्तार के लिए और धन संग्रह करने के योग बन रहे हैं। प्रबल धन लाभ के भी योग बन रहे हैं। आपके व्यापार में वृद्धि भी होगी। कार्य क्षेत्र में आपके कामकाज की सराहना होगी। जल्दबाजी में फैसले ना करें, इससे आपको जीवन में आगे पछताना पड़ सकता है। विद्यार्थी की बात करें तो विद्यार्थियों के लिए आज का समय मध्यम रहने वाला है। फोन और सोशल मीडिया में अपना समय बर्बाद ना करें, मेहनत करें, सफलता मिलेगी। स्वास्थ्य की बात करें तो आज आपका स्वास्थ्य अच्छा रहने वाला है। अपने जीवन साथी के स्वास्थ्य का ध्यान रखना चाहिए। प्रेम संबंध की बात करें तो आज का दिन आपके प्रेम प्रसंगों के लिए अनुकूल रहेगा। आज आप अपने जीवन साथी को यह जरूर बताएं कि वे आपके लिए कितने कीमती हैं, इससे आपके प्रेम संबंध सुदृढ़ होंगे। आज के दिन ब्राउन राइस यानी कि पक्का चावल खाएंगे तो आपके लिए शुभ रहेगा। आपके लिए आज का शुभ रंग फेस कलर और आपके लिए आज का लकी नंबर दो रहेगा। बात करेंगे तुला राशि की। तुला राशि में चंद्रमा आज आठवें स्थान में विराजित है, जिसके फलस्वरूप आज बेकार के सोच में आपका समय और ऊर्जा दोनों बर्बाद हो सकता है, तो इसका ध्यान रखें। बल्कि अगर सही दिशा में समय लगाएंगे तो उसका फायदा भी आपको मिलेगा। भागीदारी वाले व्यवसायों में निवेश करने से बचें। आज किसी प्रकार का जोखिम ना लें, जोखिम लेने से बचना चाहिए आपको। आज आपके लिए सफलता प्राप्त करने के दिन है। कुछ जातकों के लिए की गई यात्रा और निवेश सफल रहेंगे। आपके द्वारा किए गए कार्य से आपको यश और कीर्ति की प्राप्ति भी होगी। परिवार में सौहार्दपूर्ण वातावरण बना रहेगा। नौकरी और काम धंधे की जगह सहयोगियों का सहयोग भी मिलेगा। खर्च आपका बढ़ेगा। आज लोग आपकी प्रशंसा करते हुए दिखे जाएंगे। व्यापार और धन की बात करें तो आज आपका ना चाहते हुए भी फालतू का खर्च बढ़ेगा, तो अपने बढ़ते हुए खर्च पर नियंत्रण जरूर रखें, ये आपके व्यापार को प्रभावित कर सकते हैं। विद्यार्थी की बात करें तो आज आपका मन चंचल रह सकता है। आज आपका मन पढ़ाई में कम लगेगा, तो आपको अपने पढ़ाई पे मन लगाना चाहिए, सफलताएं इसी से मिलेंगी आपको। स्वास्थ्य की बात करें तो मामूली चोट और वाद विवाद से हानि हो सकती है आपको। आज आपके स्वास्थ्य में थोड़े उतार चढ़ाव आ सकते हैं। प्रेम संबंध की बात करें तो प्रेम संबंधों में थोड़े उतार चढ़ाव आ सकते हैं। जीवन साथी से हल्की नोकझोंक की संभावना भी बन रही है। आज के दिन दूध से बनी हुई चीज़ें खाएंगे तो आपके लिए शुभ रहेगा। आपके लिए आज का शुभ रंग गुलाबी रंग और आपके लिए आज का लकी नंबर पाँच रहेगा। बात करेंगे वृश्चिक राशि की। वृश्चिक राशि में चंद्रमा आज नौवें स्थान में विराजित है, जिसके फलस्वरूप आज आपकी काम की अधिकता रहेगी। ज़्यादा झूठ बोलने से बचें, इससे आज आपको नुकसान हो सकता है। आज के दिन किया गया निवेश आपके लिए शुभ रहेगा, फिर भी निवेश सोच समझ कर ही करें। आज आपके स्वभाव में भावुकता और कामुकता की अधिकता रहेगी। आज आपके मन में किसी प्रकार का भय बना रहेगा। मानसिक संतुलन बना के रखें। काम और घर वालों का दबाव आज आपको थोड़ा गुस्सैल बना सकता है। आज के दिन यात्रा, मनोरंजन और लोगों से मिलना जुलना होता रहेगा आपका। व्यापार और धन की बात करें तो व्यापार में निवेश करने के योग बन रहे हैं। अगर अच्छी योजना बनाएंगे तो आज आपके व्यापारिक प्रतिद्वंदी आपके सामने निर्बल साबित हो सकते हैं। विद्यार्थी की बात करें तो विद्यार्थियों के लिए आज का दिन उत्तम रहने वाला है। विद्यार्थी अध्ययन में अच्छा प्रदर्शन कर सकेंगे, तो मेहनत में किसी प्रकार की कोई कमी बिल्कुल ना रखें।
स्वास्थ्य की बात करें तो आज आपको पेट से संबंधित दिक्कत का सामना करना पड़ सकता है, तो अपने स्वास्थ्य का ध्यान जरूर रखें। प्रेम संबंध की बात करें, जीवन साथी से अच्छे संबंध बनाने की कोशिश करें, उनके साथ आने वाले दिनों के योजनाओं शेयर करें, इससे आपके संबंध बेहतर होंगे। आज के दिन अदरक अपने खाद्य पदार्थ में शामिल करेंगे तो आपके लिए शुभ रहेगा। आपके लिए आज का शुभ रंग लाइट ग्रीन कलर और आपके लिए आज का लकी नंबर एक रहने वाला है। बात करेंगे धनु राशि की। धनु राशि में चंद्रमा आज दसवें स्थान में विराजित है, जिसके फलस्वरूप आज के दिन आपका मन उमंग से भरा रहेगा, लेकिन आज आप थोड़े भावुक भी हो सकते हैं। किसी की बातें आपको ठेस पहुंचा सकती है, तो ज़्यादा भावनाओं में ना बहें, वरना आपके स्वाभिमान को भी ठेस पहुंच सकता है। कुछ जातकों के पैसे दूसरों पर खर्च हो सकते हैं, जिससे घरेलू जीवन में कुछ तनाव का सामना करना पड़ सकता है। आपके जो भी प्रियजन हैं वे आपके भरोसे और वादे की जरूरत को महसूस कर सकते हैं। व्यापार और धन की बात करें तो व्यापार धन की दृष्टि से जो तक नौकरी कर रहे हैं उन्हें आज ऑफिस में अच्छा माहौल मिलेगा। कामकाज के स्तर में भी सुधार होगा। व्यापार से संबंधित आपको कहीं यात्रा पर जाना पड़ सकता है और ये आपके व्यापार के लिए लाभदायक भी रहेगा। तो यात्रा के मौके को हाथ से ना जाने दें, इस मौके का फायदा जरूर उठावें। आपके व्यापार के लिए आज अच्छे संयोग भी बन रहे हैं। विद्यार्थी की बात करें, विद्यार्थियों के लिए आज का समय मध्यम रहने वाला है। मेहनत करें, सफलता मिलेगी आपको। स्वास्थ्य की बात करें तो भोजन और नींद में अनियमितता रहेगी, जिससे आपका स्वास्थ्य डगमगा सकता है। अगर इससे बचकर रहेंगे तो आपका स्वास्थ्य ठीक रहेगा। आज प्रेम संबंध की बात करें, प्रेम संबंधों की दृष्टि से आज के दिन आपके लिए अच्छा रहने वाला है। आपका प्यार, आपका जीवन साथी कोई खूबसूरत सा उपहार आपको दे सकता है। आज आज के दिन दही खाएंगे तो आपके लिए शुभ रहेगा। आपके लिए आज का शुभ रंग सफेद रंग और आपके लिए आज का लकी नंबर रहने वाला है पाँच। बात करेंगे मकर राशि की। मकर राशि में चंद्रमा आज ग्यारहवें स्थान में विराजित है, जिसके फलस्वरूप आज के दिन आपकी चिंताएं कुछ कम होंगी। आपकी कल्पना शक्ति और सृजन शक्ति उभर कर सामने आएंगी। ऐसे में जो तक साहित्य, लेखन और कला के क्षेत्र से जुड़े हुए हैं उनके लिए सफलता प्राप्ति के योग बन रहे हैं। अगर कहीं यात्रा पर जाएंगे आप तो आपके कार्य भी बनेंगे। अगर कोई पारिवारिक उलझन है तो उसे सुलझाने का यह एक अच्छा समय है। आज के दिन आप अपने पारिवारिक रिश्ते नाते के उलझनों को सुलझाने में कामयाब रहेंगे, लेकिन कुछ भी बोलते समय सावधानी भी बरतें। किसी प्रेमी जोड़ों को मिलवाने में मदद कर सकते हैं। आज व्यापार और धन की बात करें, वित्तीय मामलों पर ध्यान देने की आवश्यकता है। आज के किए गए निवेश आपके लिए काफ़ी फायदेमंद साबित हो सकते हैं, लेकिन निवेश सोच समझ कर ही करें। आपको अपने भागीदारों यानी कि पार्टनर्स के विरोध का सामना करना पड़ सकता है। विद्यार्थी की बात करें तो साहित्य, लेखन और कला के क्षेत्र से जुड़े हुए विद्यार्थियों के लिए आज का दिन अच्छा रहने वाला है। सफलता मिलने की संभावना बन रही है। स्वास्थ्य की बात करें तो स्वास्थ्य की दृष्टि से आज के दिन आपके लिए ठीक ठाक रहेगा, लेकिन आप अपने संतान के स्वास्थ्य की चिंता आज कर सकते हैं, तो अपने संतान के स्वास्थ्य का ध्यान रखें। प्रेम संबंध की बात करें, प्रेम संबंधों के लिए आज के दिन अच्छा रहने वाला है। आज आपको महसूस हो सकता है कि जीवन साथी के जीवन में आपकी कितनी ज़रूरत है।
आज के अगर नींबू अपने खाद्य पदार्थ में शामिल करेंगे तो आपके लिए शुभ रहेगा। आपके लिए आज का शुभ रंग लाइट येलो कलर और आपके लिए आज का लकी नंबर नौ रहेगा। बात करेंगे कुंभ राशि की। कुंभ राशि में चंद्रमा आज बारहवें स्थान में विराजित है, जिसके फलस्वरूप आज अगर आप अपना दिन खुशनुमा बनाना चाहते हैं तो मानसिक तनाव और झंझटों से बचकर रहें। कुछ दिनों से आपका व्यक्तिगत जीवन ही आपके ध्यान का केंद्र है, लेकिन आज आप सामाजिक कार्यों पर ज़्यादा ध्यान दे सकते हैं और ज़रूरतमंद व्यक्ति की मदद करने की कोशिश भी कर सकते हैं। जहाँ तक मैं देख पा रहा हूँ, आज आपके बिगड़े हुए सारे काम भी बन सकते हैं। आर्थिक योजनाओं के कारण आपकी कई परेशानियां कम होंगी। परिवार में शांति और आनंद का माहौल बन सकता है। व्यापार और धन की बात करें तो नौकरी या व्यवसाय जो भी आप काम करते हैं उसमें आपके सहयोगियों का सहयोग आपको प्राप्त हो सकता है, जिससे कार्यस्थल पर माहौल अच्छा बना रहेगा। आज कई स्रोतों से धन लाभ के योग भी बन रहे हैं। विद्यार्थी की बात करें, विद्यार्थियों को आज कड़ी मेहनत करने की आवश्यकता है। जो तक मेहनत करेंगे उन्हें सफलता भी मिलेगी। स्वास्थ्य की बात करें तो स्वास्थ्य की दृष्टि से आज के आपके लिए अच्छा रहने वाला है, फिर भी मौसमी बीमारियों से और महामारी से बच के रहें। प्रेम संबंध की बात करें तो आज आपको अपने जीवन साथी के गुस्से का सामना करना पड़ सकता है। विवाह योग्य जातकों के लिए आज का दिन उपयुक्त रहने वाला है। आज के दिन अगर दूध या दूध से बनी हुई चीज़ें जैसे दही, आइसक्रीम वगैरह खाते हैं तो आपके लिए शुभ रहेगा। आपके लिए आज का शुभ रंग क्रीम कलर और आपके लिए आज का लकी नंबर तीन रहेगा। बात करेंगे मीन राशि की। मीन राशि में चंद्रमा आज प्रथम स्थान में विराजित है, जिसके फलस्वरूप आज के दिन आपको कहीं से शुभ समाचार की प्राप्ति हो सकती है। दोस्तों और प्रियजनों के साथ आपका दिन काफ़ी अच्छा बीतेगा। किसी से कुछ उपहार की प्राप्ति आपको हो सकती है, लेकिन सचेत रहें। आज न सिर्फ अजनबियों से बल्कि दोस्तों से भी सावधान रहने की जरूरत है। बाहर घूमने की योजना बन सकती है तथा स्वादिष्ट भोजन करने का अवसर भी प्राप्त हो सकता है। आज के दिन आपके लिए कई तरह से फायदेमंद साबित हो सकता है, क्योंकि ऐसा लगता है कई चीज़ें आपके पक्ष में भी जाएंगी। आपको हर काम में सफलता मिलने की संभावना बन रही है। व्यापार और धन की बात करें, जो तक नौकरी कर रहे हैं वे अपना कार्य अच्छे तरीके से ही करें, क्योंकि आज आपके बॉस की नज़र आप पर ही है। इसीलिए उनकी निगाहों में अच्छे बने रहने के लिए अपना काम अच्छे तरीके से ही करें। वैसे भी अपना काम ईमानदारी पूर्वक ही करना चाहिए। जो आज तक व्यापार करते हैं या जिन्हें निवेश करना है वे आज अच्छे से सोच समझ कर ही निवेश करें, तभी आपको आर्थिक लाभ हो सकता है। विद्यार्थी की बात करें, विद्यार्थियों के लिए आज के अच्छा रहने वाला है। आज विद्यार्थियों के लिए सफलता मिलने के योग बन रहे हैं, तो मेहनत में किसी प्रकार की कोई कमी बिल्कुल ना रखें। स्वास्थ्य की बात करें तो आज के दिन स्वास्थ्य आपका अच्छा रहेगा। मौसमी बीमारियों से और महामारी से बच के रहें। प्रेम संबंधों की बात करें तो प्रेम संबंध में आज के दिन जीवन साथी को भावनात्मक तौर पर ब्लैकमेल करने से आपको बचना चाहिए। इससे आपके रिश्ते खराब हो सकते हैं। आपके और आपके जीवन साथी के बीच कोई अजनबी नोकझोंक का कारण भी बन सकता है। आज के दिन ब्राउन राइस यानी कि पक्का चावल खाएंगे तो आपके लिए शुभ रहेगा। आपके लिए आज का शुभ रंग लाइट ऑरेंज कलर और आपके लिए आज का लकी नंबर रहेगा चार।
तो मित्रों, ये था आज के बारह राशि का राशिफल। अब जान लेते हैं आज का शुभ समय। आज का शुभ समय यानी कि गुलिक काल रहने वाला है सुबह के पाँच बजकर बाईस मिनट से लेकर सात बजकर सात मिनट तक। इस समय में कोई भी नया कार्य आरंभ करेंगे उसमें आपको सफलता हाथ लगेगी। आज का अशुभ समय यानी कि राहु काल रहने वाला है सुबह के आठ बजकर इक्यावन मिनट से लेकर दस बजकर पैंतीस मिनट तक। इस समय में कोई भी नया कार्य करने से बिल्कुल बचें, आपको असफलता हाथ लग सकती है। दिशाशूल आज पूर्व दिशा में रहने वाला है। पूर्व दिशा में किसी भी खास प्रयोजन से यात्रा ना करें, यहाँ पे आपको नुकसान हो सकता है। शुभ खाद्य आज का अदरक रहने वाला है। अदरक का छोटा टुकड़ा भी खाकर यात्रा आरंभ करेंगे, किसी नए कार्य को करेंगे, उसमें आपको सफलता हाथ लगेगी। तो मित्रों, ये था आज का संपूर्ण राशिफल। कल के संपूर्ण राशिफल के लिए जुड़े रहें Dharma Shiksha के साथ और देखते रहिए Dharma Shiksha. जय माता दी।